गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। इससे प्रीवियसली हमने जो है क्वेश्चन नंबर थ्री तक कंप्लीट कर लिया था from exercise two C compound interest. अब हम क्वेश्चन नंबर फोर से देखते हैं। आइए पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं। Two years ago a plant was 192 centimetre tall. At present its height is 243 centimetre. Find the rate of its growth. ठीक है ना, देखिए फार्मूला सेम है, पॉपुलेशन था तो पॉपुलेशन के प्लेस पे पॉपुलेशन यूज़ किया था, अब हाइट है तो हाइट यूज़ करेंगे। Present height is equal to height n years ago into one plus R by hundred to the power of n. ठीक है ना, देखिए क्या है, two forty three is equal to one ninety two, ठीक है ना, two forty three is equal to one ninety two और ब्रैकेट में one plus R by hundred to the power of two है, क्योंकि यहाँ पे टू ईयर्स बोला गया है। ठीक है ना, तो क्या करेंगे, टू फोर्टी थ्री ये डिवाइड में आ जाएगा वन नाइन्टी टू। अब यहाँ पे थोड़ा सा रफ वर्क आपको दिखा देते हैं। देखिए two forty three divided by one ninety two ये आप करेंगे तो थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा eighteen, nine minus eight is one और टू कॉपी किया, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, देखिए one plus R by hundred to the power of two यही होगा स्टूडेंट। अब देखिए क्या हो जाएगा, one plus R by hundred to the power of two is equal to eighty one upon sixty four. इस साइड मेरा स्क्वायर है स्टूडेंट, ध्यान दें, ठीक है ना। तो जब ये स्क्वायर हटेगा तो इधर स्क्वायर रूट आ जाएगा। चलिए तो ये हो जाएगा one plus R by hundred is equal to plus minus square root of eighty one upon sixty four. Eighty one को लिख सकते हैं नाइन इंटू नाइन, क्लियर। और इसको हम लिख सकते हैं सिक्सटी फोर को एट इंटू एट, जो कि यहाँ पर दिखाया हुआ है, ठीक है ना। अब देखिए क्या होगा, one plus R by hundred is equal to plus minus nine by eight. Clear है स्टूडेंट, इतना हो गया है। अब क्या करेंगे, अब मुझे रेट निकालना है, ठीक है ना। आइए नेक्स्ट पेज पे। चलिए देखिए क्या है, देखिए मैंने कहाँ तक निकाल लिया था, one plus R by hundred is equal to nine by eight, clear है।
आर बाई हंड्रेड क्या हो जाएगा, नाइन बाई एट, और ये प्लस वन इधर आएगा तो माइनस वन हो गया, क्या हो जाएगा देखिए, एट वन ज़ा एट, तो nine minus eight is one, hundred इसका क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो रेट कितना हो जाएगा हंड्रेड अपॉन एट, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, और ये फोर टू ज़ा eight, twenty five by two, तो रेट मेरा हो जाएगा twelve whole number one upon two अगर मिक्स फ्रैक्शन में निकालते हैं, और ट्वेल्व पॉइंट फाइव। क्लियर है स्टूडेंट? तो ये क्वेश्चन नंबर फोर था, काफ़ी इंपॉर्टेंट, कंप्लीट हुआ। अब मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे क्या है, three years ago price of a plot of land was one lakh twenty thousand, price of land increase by ten percent per annum, यानी रेट टेन परसेंट के हिसाब से बढ़ रहा है। What is its present price, तो प्रेजेंट प्राइस कितना होगा, ठीक है ना। तीन साल के बाद का पूछा है, देखिए present price is equal to one lakh twenty thousand into one plus R by hundred, R के प्लेस पे टेन है तो टेन लेंगे, ten upon hundred to the power of three, ठीक है ना। देखिए अब इसको क्या करेंगे, ये उतना ही लिखा है, हंड्रेड वन ज़ा हंड्रेड और ten, hundred and ten, hundred and ten upon hundred, hundred and ten upon hundred, hundred and ten upon hundred, ठीक है ना। One two three four zero, one two three four zero, इतना तो मेरा कैंसिल हो गया, ठीक है ना। मेरा आया क्या स्टूडेंट, देखिए ट्वेल्व आया, इलेवन इंटू इलेवन करेंगे तो वन ट्वेंटी वन आ जाएगा, और जो टू ज़ीरो हमने यहाँ पे यूज़ कर दिया है। उसके बाद हंड्रेड एंड टेन अपॉन, ये अभी ये चीज़ लिखा हुआ है ना, चलिए इसको भी थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, देखते हैं क्या मिलता है। आइए देखिए, ठीक है स्टूडेंट, देखिए इसको हम जब सिंप्लीफाई करेंगे स्टूडेंट, देखिए हमको क्या मिलने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। आइए चलिए देखिए, देखिए एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो एक ज़ीरो, क्लियर है स्टूडेंट। तो हमको क्या मिला स्टूडेंट, देखिए twelve into eleven into one twenty one, ठीक है ना, और साथ में ये ज़ीरो भी लगा हुआ है, ज़ीरो मिस ना होने पाए, ठीक है ना, ज़ीरो मिस नहीं होना चाहिए। <clears throat> अब देखिए हम इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट, आप चाहें तो रफ में करके देख सकते हैं, हमने तो इसको करके देखा हुआ है। देखिए आपको रफ में भी दिखाते हैं, पहले देख लीजिए। इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे <clears throat> तो ये आएगा one five one five nine seven two zero, clear. तो प्रेजेंट का प्राइस ये होगा, प्राइस है तो रुपीज़ में ही आएगा, ठीक है ना। तो ये प्रेजेंट प्राइस ये होगा, हो जाएगा, या प्रेजेंट वैल्यू जो भी आप कहना चाहते हैं, this much.
ठीक है ना, ये हो जाएगा rupees one five nine seven two zero, ठीक है ना। अब आइए आपको इसका रफ वर्क दिखाते हैं, ठीक है ना। आइए देखिए, क्लियर है। चलिए आइए ध्यान दीजिए, देखिए twelve into eleven into one two one zero यही था। देखिए twelve into eleven into one two one zero, twelve into eleven देखिए आसानी से करते हैं, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व कैरी वन, ट्वेल्व वन ज़ा twelve one thirteen, one thirty two into one two one into zero, ठीक है ना। करके देख लीजिए आप, one thirty two, two zero two one ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा two, clear, cancel, three zero zero, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है ना। One zero zero, one one ज़ा वन, वन टू ज़ा टू, वन वन ज़ा वन, ऐड कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, zero two four three seven, six two eight one nine, three two five one, clear है। तो इतना रुपीज़ आ जाएगा, ठीक है ना, one five nine seven two zero. तो ये प्रेजेंट प्राइस इतना होगा, ठीक है ना। दो साल पहले इतना था और हर साल जो है दस परसेंट के हिसाब से बढ़ भी रहा था, तो प्रेजेंट का प्राइस कितना होगा, इतना हो जाएगा, ठीक है। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ कि वो हमसे क्या निकालने के लिए बोल रहा है। आइए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे क्या बोल रहा है निकालने के लिए, ठीक है। Population of a town increases by ten percent every year. If the present population is sixty thousand five hundred, find its population after two years, two years ago, ठीक है ना। प्रेजेंट पॉपुलेशन इतनी है, हमसे पूछ रहा है कि दो साल बाद उसकी पॉपुलेशन कितनी होगी और दो साल पहले कितना होगा। तो स्टूडेंट हमने जो फार्मूला आपको बताया था, सिर्फ आपको सिंपली वही फार्मूला लगाना है कि दो साल बाद क्या होगा और दो साल पहले क्या होगा, ठीक है ना। चलिए देखिए, पहले तो हम फर्स्ट पार्ट का आंसर करते हैं, पॉपुलेशन आफ्टर टू इयर्स, ठीक है ना। तो मान लेते हैं पी डैश क्या होगा, प्रेजेंट पॉपुलेशन, ठीक है ना। पॉपुलेशन आफ्टर टू इयर्स क्या हो जाएगा, प्रेजेंट पॉपुलेशन, प्रेजेंट पॉपुलेशन दिया है सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, क्लियर? इतना मुझे दे रखा है। Into one plus R by hundred, ten percent है, टू the power of to करेंगे स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये दो दिया हुआ है तो ऐसे कर देंगे, क्या आ जाएगा देखिए, sixty thousand five hundred, hundred one ज़ा हंड्रेड और टेन, हंड्रेड एंड टेन हो जाएगा, यानी hundred and ten upon ten, और ये पावर टू है तो दो बार लिख देंगे। क्लियर? चलिए अब देखते हैं क्या कुछ कैंसिल हो रहा है तो कर देंगे। देखिए one two zero two zero one two zero, clear? ठीक है स्टूडेंट, देखिए मेरा क्या आ जाएगा, six zero five into one two one, इसको हम जब मल्टीप्लाई करेंगे स्टूडेंट तो हमें क्या मिल जाएगा, seven three two zero five, यानी दो साल के बाद पॉपुलेशन इतनी होगी अगर प्रेजेंट पॉपुलेशन इतनी है। क्लियर है स्टूडेंट? ठीक, ठीक है ना। तो ये फर्स्ट पार्ट था। आइए इसका आपको रफ वर्क भी थोड़ा दिखा देते हैं। यहाँ पे आइए, six zero five into one twenty one, चलिए देखिए वन फाइव ज़ा five zero six, two into five करेंगे टेन मिल जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व आ जाएगा। क्लियर? वन फाइव ज़ा फाइव ज़ीरो सिक्स, ऐड कर दीजिए, क्या हो जाएगा फाइव, ये ज़ीरो आ जाएगा, six one seven, seven five twelve, carry आ जाएगा वन, वन टू थ्री हो जाएगा और सिक्स वन सेवन। क्लियर है स्टूडेंट? कितना आ गया seventy three thousand two hundred and five. तो ये दो साल बाद की पॉपुलेशन होगा, ठीक है ना। अब हमें क्या निकालना है, टू इयर्स एगो। तो देखिए टू इयर्स एगो में हम क्या फार्मूला यूज़ करने वाले हैं, फार्मूला हम आपको बता चुके हैं, ठीक है ना, फार्मूला हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ठीक है ना। तो ये क्या होगा देखिए, present population, present population is equal to population in years ago, population in years ago, in years ago into one plus R by hundred to the power of N. इस फॉर्मूले को यूज़ करना है, ठीक है ना। तो प्रेजेंट पॉपुलेशन देखिए क्या दिया हुआ है, आइए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं।
देखिए मुझे प्रेजेंट प्रेजेंट पॉपुलेशन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है सिक्सटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, ठीक है ना। और मुझे दो साल के पहले का निकालना है, ठीक है ना। तो इसको मान लेंगे पी, ठीक है ना। और one plus R by hundred, ten upon hundred to the power of two, ठीक है ना। Ten upon hundred to the power of two करेंगे स्टूडेंट, ध्यान से देखें, मुझे दो साल का निकालना है, ठीक है। कितने का निकालना है? दो साल का निकालना है। देखिए इसको ऐसे दो कर देंगे, ठीक है ना। देखिए पी की वैल्यू क्या हो जाएगी, six zero five double zero upon, देखिए ये तो इसके डिवाइड में आ गया, और ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, ऐसा ही दिया हुआ है। देखिए क्या हो जाएगा, P is equal to six zero five double zero, hundred one ज़ा हंड्रेड और टेन, हंड्रेड एंड टेन, यानी ये hundred and ten upon hundred ऐसे हो जाएगा। देखिए अब क्या कर सकते हैं, six zero five double zero into, चलिए अभी यहीं देख लेते हैं, पहले इसे बंद कर दें, hundred and ten into hundred and ten upon hundred into hundred. अब देखिए ये मेरा डिवाइड का लाइन है, तो ये मेरा यहाँ पे आ गया ऊपर की तरफ, क्या हो जाएगा, six zero five double zero into hundred into hundred divided by hundred and ten into hundred and ten. अब देखिए दो ज़ीरो है, ये दो ज़ीरो है, बहुत आसानी से ये मेरा कट जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए और मेरा क्या कैंसिल हो सकता है, देखिए इलेवन से पहले इसको कैंसिल करते हैं, इलेवन वन ज़ा इलेवन, देखिए इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, तो टेन माइनस फाइव is five, ये कॉपी किया, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव। देखिए दो ज़ीरो है स्टूडेंट, ध्यान दें, टू ज़ीरोज़ कॉपी कर लिया है, ठीक है ना। तो उसके बाद क्या होगा, देखिए इलेवन वन ज़ा इलेवन, फिर ये हो जाएगा इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव और फिर से टू ज़ीरो, तो ये कितना हो जाएगा फाइव हंड्रेड इंटू हंड्रेड और इंटू बस और नहीं है, ठीक है ना। क्लियर स्टूडेंट, और नहीं है मेरे पास, फोर ही ज़ीरोज़ हैं। तो देखिए स्टूडेंट मेरा क्या आ जाएगा, one tens hundred thousand ten thousand fifty thousand, कितना हो गया स्टूडेंट, फिफ्टी थाउजेंड ये मेरा आ गया है, ठीक है ना। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट हो गया है। इसमें तो सब कुछ क्रॉस करके दिखाई दिया है, एक बार चलिए और देख लीजिए। चलिए यहाँ पे आइए, देखिए देखिए क्या दिया हुआ था मुझे, six zero five double zero into hundred into hundred upon hundred and ten into hundred and ten, यही दिया था। देखिए one two zero, eleven five ज़ा fifty five, ten minus five is five, eleven five ज़ा फिफ्टी फाइव डबल ज़ीरो, ठीक है ना। फिर क्या हो गया, इलेवन से इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, टू ज़ीरो फिर आ गया, क्या हो जाएगा देखिए five one two three four, ठीक है ना, इतना आ जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि कंप्लीट हो गया है। इससे आगे के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Till then all the students, thank you and have a nice time.